नमस्कार मेरे शेर और शेरनियों, मैं अरविंद चौहान आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे ऑफिशियल चैनल paper hacker में। जैसा कि आपको पता है, रोज़ शाम चार बजे मैं आपके लिए खूबसूरत सा सेशन लेकर आता हूं जिसमें हम लोग CBSE class 10 की मैथ्स को ख़त्म कर रहे होते हैं। तो हमने अभी तक के सफ़र में eic 8.2 के काफ़ी क्वेश्चंस कर लिए हैं, उसका हमारा एक क्वेश्चन रह गया है, उसको हम आज कंप्लीट कर रहे होंगे और 8.3 के बेसिक्स को पढ़ेंगे और कल हम 8.3 को स्टार्ट करेंगे। तो सब लोग जुड़ जाएंगे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर देंगे जिससे कि उन तक ये वीडियो पहुंच पाए। और इस वीडियो के अंत में कमेंट्स में बताएंगे कि इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है। ओके, मुझे जानना बहुत ज़रूरी है कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं 8.2 के लास्ट क्वेश्चन से। ओके, उसको हम ख़त्म करेंगे, मैं उसको आपको बहुत अच्छे से समझाने वाला हूँ। उसके बाद हम लोग 8.3 को स्टार्ट करेंगे। ओके, तो चलिए आज शुरू करते हैं बेटा। 8.2 का लास्ट क्वेश्चन हमारा रह गया था बच्चों, ठीक है, ये हमारी हेडिंग रहेगी 8.2 के बाद। इसको हम पहले क्वेश्चन खत्म कर रहे होंगे आज। कि ये हमारा क्वेश्चन कह रहा है बेटा, इस तरह के क्वेश्चन बहुत आते हैं एग्जाम में, आपको ज़रूरी नहीं है कि टेन ही मिलेगा या टेन ए माइनस बी ही मिलेगा, कॉट भी मिल सकते हैं, लेकिन बेसिक यही रहने वाला है। ठीक है बेटा, नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने भी सारे हो सकते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं, उनको करना पॉसिबल नहीं है, लेकिन उस तरह के क्वेश्चंस पर कमांड कर लेना कि अगर उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आएगा हमारे एग्जाम में तो वो चीज़ हमारे लिए ज़्यादा बेटर रहती है। ठीक है, तो मैं आपको हर तरीके के क्वेश्चंस कराऊंगा। 8.3 के बाद 8.4 कर रहे होंगे, 8.4 से बेटा भर भर के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, तो उसको भी हम ख़त्म कर रहे होंगे। आप लोग इस वीडियो के साथ जुड़े रहिए और मेरे साथ मैथ्स को आसान बनाते रहिए। चलिए तो हम लोग आज शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को। ओके, क्या कह रहा है बेटा, tan A plus B equal to root three. तो बेटा कोई बच्चा मुझे बता सकता है कि ए टेन की वैल्यू रूट थ्री पर कितनी होती है, डिग्रीज में रूट थ्री टेन कब होता है, बताइए बेटा, बताइए भाई। मैं देख रहा हूँ कमेंट्स में आपका बेटा कि ए प्लस बी टेन की वैल्यू, टेन की वैल्यू रूट थ्री कब होती है। एक बच्चा कह रहा है कि भाई रूट थ्री की वैल्यू सर सिक्सटी पर होती है। बिल्कुल सही बेटा बोल रहे हैं। चलिए तो मैं आपको इस क्वेश्चन को स्टार्ट कराता हूँ और हम इसको ख़त्म करके जल्दी से इसको ख़त्म करते हैं और अपना 8.3 पर शुरू करते हैं। ओके आइए, तो tan A plus B is equals to बच्चे रूट थ्री। और अभी किसी ने बताया कि रूट थ्री की वैल्यू सर टेन की कब होती है, सिक्सटी डिग्री पर। ओके, ये मैंने आपको रीज़न भी लिख दिया। तो क्या मैं बच्चों tan A plus B is equals to tan sixty नहीं लिख सकता बच्चों। बेटा उस तरफ रूट थ्री की वैल्यू जब टेन सिक्सटी होती है तो टेन सिक्सटी पुट कर दिया। इस तरह के क्वेश्चन बेटा बहुत मिलेंगे आपको, इसलिए बहुत ध्यान से इस पर समझेंगे, ठीक है, इस पर कमांड करेंगे और आसानी से एग्जाम में इसको क्रैक करेंगे। ओके, चलिए तो बेटा ए प्लस बी कितना हो जाएगा यहाँ से, टेन को टेन बेटा रिमूव कर देंगे, कैंसिल आउट। तो बच्चे यहाँ पर क्या बचेगा, ये और ये हट जाएंगे, क्या बचेगा बेटा, कंपेयरिंग से करेंगे आप, comparing both sides, A plus B is equals to sixty degree. Okay, ये हमारी बच्चों क्या बन जाएगी, फर्स्ट इक्वेशन। ओके, आसान था बेटा, हमें सिर्फ ये फाइंड करना होगा कि जो हमें नंबर दिया है वो वैल्यू होती किस डिग्री पर है, उसी को यहाँ पर पुट कर देंगे और इक्वेशन बना लेंगे। अभी बेटा एक डाटा हमें और दिया हुआ है, tan A minus B, tan A minus B कितना दिया हुआ बच्चों, tan A minus B one by root three. Okay, तो बच्चों वन बाई रूट थ्री कब होती है टेन की वैल्यू? बेटा जो वैल्यू आपको दी होगी आप उसकी वैल्यू उसी रिलेशन में फाइंड करेंगे जो आपको दिया है। आप रूट थ्री बेटा कॉट में फाइंड मत कर लेना, आप कहें सर कॉट थर्टी भी होता है, लेकिन हमें जब टेन की वैल्यूज दी हैं तो टेन के बारे में ही सारी डिटेल्स निकालनी है। ओके, तो यहाँ पर टेन ए माइनस बी कितना हो जाएगा बच्चों, टेन ए माइनस बी बोलो बच्चों बोलो, टेन ए माइनस बी कितना हो जाएगा, वन बाई रूट थ्री मतलब टेन थर्टी। ओके, याद रखो बेटा इन वैल्यूज़ को, अगर ये नहीं कर पाओगे तो नहीं हो पाएगी ट्रिग्नोमेट्री, काफ़ी बार बता चुका हूँ मैं आपको। चलिए यहाँ से बेटा ये हो गया, ठीक। अब देखिए यहाँ से भी टेन और टेन को हम क्या कर देंगे, कंपेयरिंग से हटा देंगे। क्या आएगा बच्चों, A minus B is equal to thirty degree. बेटा ये क्या हो गई हमारी सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। बहुत आसान सवाल चल रहा है अभी, आसान बना देंगे अगर नहीं है तो। कोई भी सवाल आसान होता है या तो बनाया जाता है, बनाना पड़ेगा बेटा, बिना सॉल्व करे या बिना तैयारी करे एग्जाम में जाओगे तो प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, किसी भी क्वेश्चन से भागना नहीं है। ओके, हर क्वेश्चन पे अपना ध्यान देना है और उसको सॉल्व करना है। ये बातें यहाँ तक समझ में आई आपको। दो इक्वेशन बना ली मैंने। अब मैं अपनी स्लाइड पर चलता हूँ नेक्स्ट पर। तो मैं आपके लिए लिख देता हूँ बेटा मैंने क्या लिखा अभी। हमारी फर्स्ट इक्वेशन कितनी थी बच्चों, A plus B is equals to बोलो सिक्सटी डिग्री। ओके, और ए माइनस बी कितना था बच्चों, थर्टी डिग्री। ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन थी, ये हमारी सेकंड इक्वेशन थी। अब हम इनको सॉल्व करेंगे, इनको हम क्या करेंगे बच्चों, ऐड करेंगे, ठीक है। इनको हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ओके, अब ठीक है, थोड़ा ब्राइट है, इसको हल्का कर लेंगे, अब बेटर। ओके बेटा, अब हम क्या करेंगे, इनको ऐड कर लेंगे, ठीक है। अगर हम जब एडिंग करेंगे Adding one and two. Okay, adding one and two. तो बच्चे सिर्फ एल एच एस साइड्स को ऐड कर लो, A plus B plus A minus B. Okay, और बच्चों इधर साइड ऐड कर लो आर एच एस को, R H S L H S तो पता होगा, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड। ठीक है बेटा, देख लो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आपको, बहुत आसानी से मैं सॉल्व कर रहा हूँ आपके सामने। बेटा ये प्लस का भी है, ये प्लस का भी है और ये माइनस का भी है, ये दोनों क्या हो जाएंगे बच्चों, कैंसिल आउट हो जाएंगे। ठीक है, ओके। तो बचेगा क्या सर, बचेगा बेटा देखो जरा ध्यान से, जरा आ जाओ जरा। बेटा ए और ए कितना हो जाएगा, टू ए, और बेटा इधर सिक्सटी और थर्टी नाइन्टी। बच्चे ए कितना हो जाएगा, नाइन्टी बाई टू। इसको बेटा सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टी फाइव डिग्री। बेटा ए की वैल्यू फाइंड हो चुकी है हमारे सामने। अब हमें बेटा क्या निकालना होगा, बी निकालना होगा, बी भी निकाल देंगे बच्चों, दो ही तो वैल्यूज फाइंड करनी है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में ही खत्म हो जाएगा हमारा। ठीक है, तो देखिए ज़रा बेटा ए प्लस बी कितना था, सिक्सटी डिग्री। बेटा यहाँ पर ए की वैल्यू पुट कर देंगे हम लोग, ए की वैल्यू हमारी कितनी आई है बच्चों, forty five degree plus B is equal to sixty degree. बच्चे बी कितना हो जाएगा, सिक्सटी माइनस फोर्टी फाइव। यहाँ से हमारा बी कितना कैलकुलेट हो जाएगा बच्चों, फिफ्टीन डिग्री। तो कैसा लगा आपको क्वेश्चन, आसान था बच्चों, आसान नहीं था तो बना दिया ना। तो आप भी ऐसे क्वेश्चंस को बनाएंगे और बहुत सारे क्वेश्चन पे प्रैक्टिस करेंगे। किसी में आपको दिया होगा साइन ए प्लस बी, ध्यान से सुनो, sine A plus B equal to root three by two. तो सर साइन की वैल्यू दी है और कितनी दी है, रूट थ्री बाई टू। तो साइन ए प्लस बी कितना हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू कब होता है साइन, सिक्सटी पर। तो साइन ए प्लस बी कितना हो जाएगा, साइन सिक्सटी। यहाँ से ए प्लस बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्सटी। ये मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ऐसे बहुत से क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, लेकिन तरीका यही रहने वाला है। आपका काम होगा, आपको क्वेश्चन में गारंटेड दो इक्वेशंस दी होंगी, दो डिटेल दी होंगी, उनसे आप दो इक्वेशंस बनाएंगे ए प्लस बी की टर्म्स में। ठीक है, ए प्लस बी की टर्म्स में आप दो इक्वेशंस बनाएंगे, उनको आप ऐड कर रहे होंगे और आपको आंसर्स आराम से मिल रहे होंगे। ठीक है, आप कम से कम थ्री मार्क्स गेन कर जाएंगे CBSE बोर्ड्स में इस क्वेश्चन से। ठीक है, तो ये हमारी eight पॉइंट टू एक्सरसाइज यहाँ पर खात्मा कर दिया है हमने, इसका नाश्ता नबूद कर दिया है हमने इसको। ठीक है, अब हम चलेंगे अगली एक्सरसाइज में। देखो बेटा, कराऊंगा मैं आपको सब कुछ, ठीक है, कुछ भी स्किप नहीं करूंगा, एक एक कॉन्सेप्ट, एक एक क्वेश्चन का प्रॉमिस है मेरा, सारी चीज़ें मैं आपके सामने करने वाला हूं। आपका काम क्या है, कॉपी पेन साथ में रखना है, सॉल्व करते रहना है, इस वीडियो को अपने दोस्तों में काफ़ी लोगों को शेयर कर देना है, जिससे उन तक भी मेरी वीडियोस ये पहुंच पाएँ और वो भी हमसे थोड़ा ज्ञान ले पाएँ। ठीक है, तो हम लोग अब शुरू करने वाले हैं एट पॉइंट थ्री। एट पॉइंट थ्री बेटा डायरेक्ट एक्सरसाइज में कराता नहीं हूँ, पहले मैं कॉन्सेप्ट समझाता हूँ। तो एट पॉइंट थ्री जिस जिन कॉन्सेप्ट्स पर बेस्ड है, पहले मैं उन कॉन्सेप्ट को आपको समझाता हूँ। ठीक है, आइए, तो ये हमारी स्लाइड हो गई बच्चों। ओके।
चलिए ये हमारी स्लाइड हो जाएगी trigonometric ratios of complementary angles. तो बच्चों कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स से आप क्या समझते हैं बताइए, है कोई कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स बता सके क्या होते हैं? चलिए ठीक ठीक, ओके ओके बेटा, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स क्या होते हैं? जिन दो एंगल्स का सम, अगर किन्हीं दो एंगल्स का sum, if the sum of two angles is equals to 90 degree, is equals to 90 degree, then both angles are known as complementary angles. ठीक है, चलिए मैं आपको थोड़ा सा इसको हिंदी में समझाता हूँ। ठीक है, अगर हम एक ट्रायंगल ले लेते हैं इस तरीके से, तो बट्टे यहाँ पे हो गया कितना 90, ठीक है ना, क्योंकि हम ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे हैं सर, एक एंगल तो 90 होगा ही होगा। बचे कितने एंगल्स बेटा? एक ये बच्चा और एक ये बच्चा। अगर इन दोनों का सम, चलिए इनको ए बी सी मान लेते हैं, ए बी, अगर इन दोनों का सम, किन किन का बेटा, angle A plus angle C, अगर इन दोनों का सम 90 डिग्री है तो ये दोनों एंगल एक दूसरे के क्या कहलाएँगे? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। क्या कहलाएँगे बच्चों? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स कहलाएँगे ये एक दूसरे के। ठीक है, चलिए इतनी बात समझ में आ गई है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ अब मैं पढ़ाने जा रहा हूँ आपको, तो आप बहुत ध्यान से इसको समझेंगे। ओके, बहुत ध्यान से बिल्कुल समझेंगे बेटा, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ है ये आपके लिए। ओके चलो अब शुरू करते हैं बेटा, बिल्कुल बेसिक से लेके चलेंगे 8.3 की बेसिक्स को और समझेंगे। ओके, पहले एक, हमें एक ट्रायंगल की जरूरत पड़ेगी बेटा, ध्यान से देखेंगे। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा होगा आपको। ओके, नहीं दिख रहा तो भी मान लेंगे। ठीक है, ट्रायंगल बनाना सबको आता है, वो ही नहीं सिखाएँगे हम यहाँ पर। सी बेटा ये है, ए ये है और बी ये है। ओके चलिए, तो बेटा ये क्या हो गया हमारा एंगल बी और ये हो गया हमारा एंगल ए। अगर बच्चे मैंने आपको क्या कहा, angle A plus angle B अगर 90 डिग्री है तो, तो ये कॉम्प्लीमेंट्री है। ठीक है, दिख रहा है बेटा आपको? थोड़ा और डाउन कर देते हैं कलर इसका, अब दिख रहा होगा। चलिए ठीक ठीक, ओके, थोड़ा बड़ा वाला लिख देते हैं इसको, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए किसी को। ठीक है, ओके, आ जाओ बेटा ज़रा अब पढ़ लो। क्या होगा बेटा, angle A plus angle B is equal to 90 degree अगर है तो ये क्या कहलाएँगे, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स कहलाएँगे, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स कहलाएँगे। तो बेटा अगर एंगल ए कुछ है तो एंगल बी कितना होगा, यहीं से बेटा बताओ आप, एंगल बी कितना होगा, 90 माइनस एंगल ए। ये बात आप समझ पाए? एंगल ए को बेटा उस तरफ भेज दिया है और कुछ नहीं किया है, एंगल ए को उस तरफ भेज दिया बस। मैं चाहता क्या हूँ अभी आप समझेंगे इस बात को। तो अगर यहाँ से हम देखें कि अगर एक एंगल कुछ मानते हैं तो दूसरा एंगल कितना होता है, 90 माइनस में चला जाता है। तो अगर मैं इस एंगल को थीटा ले लेता हूँ, इस एंगल को मैंने क्या ले लिया, थीटा ले लिया, तो दूसरा एंगल कितना हो जाएगा उस हिसाब से, बस यही कॉन्सेप्ट था बेटा। ये कितना हो जाएगा बच्चों, 90 माइनस थीटा। ये चीज़ समझाने के लिए मैंने ए और बी लिए थे। ओके, अब आप समझ गए होंगे। अब हम चलते हैं बेसिक जो हमने 8.1 से पढ़ा है उसको भी यूज़ करेंगे यहाँ पर, ठीक है। चलिए तो बेटा आप इस बेस को मान के मुझे बताइए कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या होंगे। चलिए बहुत ध्यान से करेंगे बेटा, एक बार आपने इसको समझ लिया अगर अच्छे से, एक बार, सिर्फ एक बार, तो आप कभी नहीं भूलेंगे, क्योंकि इतनी टफ चीज़ है ही नहीं, लेकिन हम टफ बनाकर उसको रखते हैं, ठीक है। एक बार आप इस मेरे ध्यान से, मेरे साथ जुड़कर इसको ध्यान से समझ लीजिए, भले ही बाद में वीडियोस देखिएगा नहीं देखिएगा, लेकिन इस वीडियो को यहाँ पर बहुत ध्यान से समझना है, क्योंकि आप बेटा किसी भी टीचर से पढ़ें ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप मुझे अपना प्रीशियस टाइम दे रहे हैं तो इस वीडियो को यहाँ पर बिल्कुल स्किप नहीं करना है। चलिए देखते हैं ज़रा बेटा, साइन थीटा कितना होगा यहाँ से, साइन थीटा बताओ भाई। साइन थीटा बच्चे आप साइड से बताना है, बी अपॉन पी कुछ नहीं। साइन थीटा होगा बेटा परपेंडिकुलर मतलब ए सी, ओके ए सी, और बेटा हाइपोटेन्यूज कितना है हमारा, A B, okay A B. बेटा कॉस की बात करें तो क्या होगा, base B C upon A C. Sir आप डायरेक्ट क्यों लिख रहे हो, बता क्यों नहीं रहे हो? बेटा जिसने नहीं पढ़ा है, जिसने अभी तक मेरी वीडियोस नहीं देखी हैं, वो उन वीडियोस को देख ले। जो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, जो मेरे साथ बच्चे लगातार जुड़े हैं वो बहुत जल्दी समझ रहे होंगे। अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो प्लीज़ मेरी पहले की वीडियोस देख लीजिए, जिसमें आप सब कुछ आसानी से लिख सकेंगे, ठीक है। मैं यहाँ डायरेक्ट इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मैं समझता हूँ कि बच्चों ने मेरी पहले की वीडियोस देख ली हैं। ओके चलिए, तो कॉस बेटा कितना होगा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, और टेन बेटा कितना होगा, परपेंडिकुलर बेटा, परपेंडिकुलर ए सी अपॉन बेस कितना होगा बेटा, बी सी। ओके ये बातें यहाँ तक हो गई। उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं कि अभी जो हमारे तीन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो बचे हैं ना बेटा, उनको भी तो लिखना पड़ेगा अभी, उनको कैसे छोड़ सकते हैं। लेकिन वो मैंने बताया आपको, जो मुझसे जुड़ा हुआ है उसको पता होगा कि सर कैसे लिखते हैं उसको। अब मैं उसको निकालूंगा नहीं यहाँ पर, मैं उसको सॉल्व नहीं करूँगा, मैं सिर्फ और सिर्फ इनके रेसिप्रोकल्स करता जाऊँगा। बेटा साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक थीटा कितना होगा बच्चे, ए बी अपॉन ए सी। आप जब बहुत अच्छे से लर्न कर लेंगे तो आपको श्योरिटी हो जाएगी कि सही लिखा होगा, आपको चेक करना कर लीजिए। चलिए अच्छा, कॉसेक थीटा क्या होगा, हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर। हाइपोटेन्यूज कितना है बेटा, ए बी, और परपेंडिकुलर कितना है, ए सी। तो ये बात आप तब तक चेक करेंगे कि मैंने सही लिखा, जब तक आप श्योर नहीं हो जाएंगे। जब आप बहुत प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको पक्का यकीन हो जाएगा कि साइन का रेसिप्रोकल होता है कॉसेक, बिना निकाले भी मैं कॉसेक को लिख सकता हूँ उसको।
साइन से देखकर, ठीक है। ये आपको प्रैक्टिस सही अपने ऊपर कॉन्फिडेंस आएगा कि सही लिखा है, वरना एक बच्चा क्या करेगा, लिखेगा तो इसका रेसिप्रोकल, लेकिन उसको चेक जरूर करेगा कि यार मैं सही तो लिखा है, कहीं गलत तो नहीं लिख दिया। चलिए, तो आप प्रैक्टिस करते रहिए, आप अच्छी कमांड रख लेंगे मैथ्स के ऊपर। बेटा मैथ्स माँगता क्या है, बस मैथ्स आपकी थोड़ी अटेंशन माँगता है और थोड़ी आपकी प्रैक्टिस माँगता है, ठीक है। मैथ्स तो कहता ही है मुझे सॉल्व करो, क्योंकि दुनिया मुझसे घबराती है। मैथ्स तो चीख चीख कर कहता है कि मुझे सॉल्व करो, लेकिन बच्चा कहता है बिना सॉल्व करे आ जा तू मुझे, बिना सॉल्व करे मैं समझ जाऊँ मैथ। तो बेटा ऐसा नहीं होने वाला है, आप जब तक मैथ्स नहीं करेंगे तब तक मैथ्स आपको अपना ज्ञान नहीं देगा, ठीक है। तो आप सॉल्व जरूर करिए उसको, ठीक है। तो सेक थीटा बेटा कितना हो जाएगा, इसका उल्टा बेटा A C upon B C, A C upon B C, base upon hypotenuse, okay, और hypotenuse upon base. Tan theta का उल्टा बेटा कितना होता है, कॉट थीटा। कॉट थीटा बच्चे कितना हो जाएगा, इसका reciprocal B C upon A C, okay. इतनी बात समझ में आई? इतनी बात हम लोग कर चुके थे, किससे, 8.1 से ही सीखते हुए आ रहे हैं, ठीक है। तो अब तक तो बच्चों की बहुत अच्छी कमांड हो गई होगी। मुझे यहाँ पर समझाना क्या है, मुझे यहाँ पर बेटा ये समझाना है 90 माइनस थीटा वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। थीटा वाला तो हम 8.1 से ही करते आ रहे हैं। 90 माइनस थीटा का अगर बेटा 90 माइनस थीटा हम एंगल कंसिडर कर रहे हैं तो जहाँ पर हम साइन थीटा लिखते थे वहाँ पर साइन 90 माइनस थीटा लिखा जाएगा। क्या बोला मैंने, सुनाई दिया? जहाँ पर हम थीटा लिखते थे वहाँ पर हम 90 माइनस थीटा लिखेंगे और कुछ नहीं करना है डिफरेंट, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं, चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर आ जाते हैं बेटा, ज़रा एक बार ट्रायंगल बना लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये बेटा 90 माइनस थीटा है, ये थीटा है, ये बेटा कितना था हमारा, ए सी बी लिया हुआ है, ए सी डिफरेंट मत लेना बेटा, गलत आंसर आएँगे, सेम ट्रायंगल लेना है, वो नेक्स्ट स्लाइड पे लिया था इसलिए वही लिखा है। अगर मैं सी को बी मान लूँगा यहाँ पर तो फिर मेरे पूरा खत्म, ठीक है। चलिए तो बेटा यहाँ से अगर हम साइन 90 माइनस थीटा निकालें, सर ये क्या हो गया बेटा, अभी बताया है थीटा की जगह क्या लिख देंगे, 90 माइनस थीटा लिखा जाएगा हर जगह, क्योंकि जो एंगल कंसिडर करते हैं वही तो लिखा जाता है, ठीक है। तो आइए ज़रा साइन 90 माइनस थीटा बेटा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अब क्या बन जाएगा हमारा, परपेंडिकुलर बेटा एंगल के सामने होता है तो ये परपेंडिकुलर बन जाएगा, और हाइपोटेन्यूज 90 के सामने होता है तो वो तो वही रहेगा। तो अगर मैं 90 माइनस थीटा लिखना चाहूँ तो परपेंडिकुलर बेटा कितना होगा, बी सी और अपॉन ए बी, ओके। अब मैं आपसे कहता हूँ कॉस 90 माइनस थीटा निकाल के दिखाइए। बेटा ये कॉन्सेप्ट बहुत ईजी होता है, बस एक बार समझ में आना चाहिए अच्छे से। कॉस 90 माइनस थीटा क्या होगा बेटा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेस होता है बेटा 90 और एंगल जहाँ कंसिडर किए जाते हैं वो बेस होता है। ये 8.1 फर्स्ट लेक्चर, ओके। चलिए ये बेटा कितना हो जाएगा, ए सी।
अपॉन हाइपोटेन्यूज कितना है बच्चों, ए बी। ओके, अब बेटा हमारा क्या बचता है, टेन बचता है। Tan ninety minus theta is equals to बेटा क्या होगा, परपेंडिकुलर और बेस का रेशियो। बेटा परपेंडिकुलर कितना है, बी सी, और बेस कितना है बेटा, ए सी, ए सी। ओके, ये बात समझ में आ गई आपको। अब बेटा हमारे यहाँ पर तीन और बचते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, उनको भी लिख देते हैं। बेटा साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक 90 माइनस थीटा, बहुत इजीली बेटा मैं आपको ये समझा रहा हूँ और हमारा ये कॉन्सेप्ट खत्म ही होने वाला है, लास्ट स्टेज में चल रहा है, तो आप इसको जुड़े रहिए और देखते रहिए। आप बेटा अपने कॉपी पेन का यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है, सिर्फ दिमाग का और आँखों का यूज़ करने के बजाय उसके साथ साथ अगर आप पेन का इस्तेमाल भी करेंगे तो आपके लिए भी भला होगा और हमारे लिए भी भला होगा, ठीक है। आप कहीं जाकर कहेंगे कि paper hacker से हमने स्टडी की है, तो अगर आपने सिर्फ देखकर ही कहा होगा तो आप हो सकता है वहाँ पर अटक जाएं, तो बदनामी किसकी होगी, हमारे टीचर साहब की, चौहान सर की बदनामी होगी, ठीक है। तो आप क्या करिए, कॉपी पेन में सॉल्व करते रहिए, जहाँ भी आप स्टैंड करेंगे कि हाँ भाई हमें सब आता है, तो आप भी खुश और हमारा चैनल भी खुश, ठीक है। तो चलिए इसको अच्छे से ख़त्म करते हैं। कॉसेक 90 माइनस थीटा कितना हो जाएगा बेटा, इसका reciprocal A C upon B C, ठीक है। ये बेटा कॉस का उल्टा सेक 90 माइनस थीटा कितना हो जाएगा बच्चों, A B upon A C. और लास्ट बेटा cot, cot 90 minus theta is equals to बच्चों कितना हो जाएगा, A C upon B C. अब बोलो बच्चों, अब आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया। ये थोड़ा सा ऊपर लिख देते हैं, चलिए चलिए चलिए, थोड़ा सा नीचे हो गया, ये कॉट वाला हमारा दिक्कत दे रहा है, चलिए चलिए कोई बात नहीं, इसको थोड़ा ऊपर लिख देते हैं। क्या होगा बच्चों ये, अरे तुम जाओ यार, कितना होगा बेटा ये, ए सी अपॉन बी सी, ठीक, ए सी अपॉन बी सी। तो अब 99% चीज़ खत्म हो चुकी है, बस 1% अब मेरा काम रह गया है, आप बस देखिए, ठीक है। मैं बस कंपेयर करवाना सिखाऊंगा आपको कि क्या हो रहा है। बेटा जो मैं बोलता जाऊँ ध्यान से सुनना, ठीक है। मैंने बोला sir A B C upon A C, B C upon A C, मुझे ये बताओ कि इसमें बी सी अपॉन ए सी कहाँ मिल रहा है आपको? इन छः के छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में बी सी अपॉन ए सी किस में मिल रहा है बताओ, कमेंट्स में बताओ बेटा, मैं हट गया ब्लैक बोर्ड से, चलिए बताइए बताइए। बी सी अपॉन ए सी, मैं पूछ रहा हूँ साइन 90 माइनस थीटा जो है बी सी अपॉन ए सी है, वो आपको इसमें कहाँ पर मिल रहा है? एक बच्चा कह रहा है कि आपको सर कॉस पर मिल रहा है। तो बेटा जब दो साइड्स इक्वल हो जाएंगी तो क्या अपोजिट साइड्स इक्वल नहीं होंगी? अगर बच्चे साइन 90 माइनस थीटा भी बी सी अपॉन ए सी है और कॉस थीटा भी बी सी अपॉन ए सी है, तो क्या ये बात मैं नहीं लिख सकता कि साइन 90 माइनस थीटा किसके बराबर हो जाएगा?
बोलो कॉस थीटा। बस यही यही क्लिक है, यही चीज़ है जो समझनी थी। ऐसे ही बाकी सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आपके सामने मैं लिखने वाला हूँ और आप बहुत ही आसानी से समझने वाले हैं कि सर ये अभी तक हम जो सीखता है sine ninety minus theta equal to cos theta, cot ninety minus theta equal to tan theta, sir ये आते कहाँ से हैं बेटा, आते कहाँ से, उसी के लिए हम यहाँ पर आए हैं, ठीक है। कुछ यूट्यूबर्स बेटा सिर्फ क्वेश्चंस करा देते हैं, बोले सर कॉन्सेप्ट तो हम दो मिनटों में समझा देंगे आपको और आप बस कम से कम समय में समझ लीजिए और क्वेश्चंस खूब सारे कर लीजिए। बेटा कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आएगा तो क्वेश्चंस कहाँ से करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको लिख दिया sine ninety minus theta is equal to cos theta. अब हम पिछला चलते हैं। अब बताइए कॉस नाइन्टी माइनस थीटा कितना है? कॉस नाइन्टी माइनस थीटा है बेटा A C upon A B, A C upon A B. तो हम चेक करेंगे कि यहाँ पर हमारा A C upon A B कहाँ पर है। आप देख पा रहे होंगे बेटा साइन थीटा का रेशियो लिख के दिखाइए जरा कमेंट्स में, साइन थीटा का रेशियो क्या दिया हुआ है, ए सी अपॉन ए बी दिया हुआ है। इसका मतलब साइन थीटा किसके बराबर हो जाएगा, cos ninety minus theta. Cos ninety minus theta की वैल्यू है ए सी अपॉन ए बी और वहीं पर साइन थीटा की वैल्यू है ए सी अपॉन ए बी। इसका मतलब cos ninety minus theta is equals to sine theta. Okay, ये हमारा दूसरे रिलेशन प्रूव हो गया। ओके, दिख पा रहा होगा बेटा आपको, राइटिंग पर थोड़ा सा माफ करेंगे। चलिए अब देखते हैं बेटा tan ninety minus theta, tan ninety minus theta किसका क्या बेटा रिलेशन है इसका, बी सी अपॉन ए सी। तो बेटा बी सी अपॉन ए सी इधर किधर है, बी सी अपॉन ए सी बेटा बताओ उधर है बेटा cot theta. B C upon A C देखो नीचे छुपा बैठा है, ध्यान आपका आकर्षित करिए उस तरफ, हर तरफ आकर्षित करना चाहिए ध्यान को। कॉट थीटा नीचे छुपा हुआ है हमारा, कितना है बेटा बी सी अपॉन ए सी, और टेन थीटा कितना है हमारा tan ninety minus theta B C upon A C. तो बेटा क्या करेंगे, इसका मतलब क्या हो जाएगा बेटा, ये कहाँ गई स्लाइड भाई, चलिए रुकिए ज़रा, स्लाइड भाई सब गायब हो गए हमारे, ये पहुँचे। चलिए ओके आइए ज़रा, टेन नाइन्टी माइनस थीटा कितना हो जाएगा बच्चों, कॉट थीटा। और बेटा इसी का जब आप चेक करेंगे, ये आपका होमवर्क है, मैं आपको बताता हूँ, कॉट नाइन्टी माइनस थीटा कितना हो जाएगा, टेन थीटा। ओके, ये बात समझ में आ गई आपको। अब बस दो रिलेशन और बचे हैं बच्चों, उसके बाद छुट्टी आपकी भी हमारी भी, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट से छुट्टी 8.3 हम कर रहे होंगे, आसानी से क्वेश्चंस कर रहे होंगे और सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में सेट कर दूंगा, टेंशन मत लीजिए आप। चलिए अभी तो बेटा आप देखते हैं पिछला वाला। अब बेटा क्या आया हमारा, आप देख लीजिए, किसी को भी देख लीजिए बेटा, सेक को देख लीजिए। चलिए सेक नाइन्टी माइनस थीटा कितना है बेटा, A B upon A C, A B upon A C, मेरे साथ बोलो ए बी अपॉन ए सी। तो बेटा चेक करो A B upon A C किधर है, A B upon A C दिख रहा है आपको बेटा, किसके सामने लिखा हुआ है, कॉसेक थीटा के सामने। तो हम लिख सकते हैं सेक नाइन्टी माइनस थीटा।
is equals to बच्चों कॉसेक थीटा, और इसी का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा बच्चों, cosec 90 minus theta is equals to sec theta. यहाँ पर बेटा कॉन्सेप्ट हमारा ये वाला ख़त्म होता है। ओके, चलिए, तो ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के बारे में मैंने आपको बताया। उसके बाद मैंने उनका ट्रिग्नोमेट्री में कैसे यूज़ होता है वो मैंने आपको बताया, ठीक है। एक बार रिवाइज कर लेंगे पूरे सेशन को, ठीक है। मैंने आपको क्या शुरुआत करवाया, हमारा 8.2 का एक क्वेश्चन रह गया था, पहले मैंने उसको आपको सॉल्व करवाया और मैंने आपको ये बताया कि इससे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, लेकिन हमें बेसिक समझना है कि होते कैसे वो क्वेश्चन, ठीक है। मैंने आपको ये क्वेश्चन करा दिया, अब इसके बेसिस पर 5 10 कितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं। यहाँ पर हमारा सिर्फ 10 था, अब वहाँ पर साइन भी हो सकता है, कॉसेक भी हो सकता है, लेकिन हमें करना कैसे वो इस क्वेश्चन से हमने समझ लिया है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को जिस बच्चे ने समझ लिया वो हर क्वेश्चन कर लेगा इस तरीके पर बेस्ड। अब उसके बाद मैंने आपको क्या सिखाया, मैंने आपको बताया कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के बारे में, जिस पर हमारी 8.3 एक्सरसाइज पूरी बेस्ड है NCERT class10 की, ठीक है। उसके बाद मैंने एक ट्रायंगल बनाया, थीटा 90 माइनस थीटा वगैरह आपको पूरा समझाया। इस वीडियो को आप कम से कम 2 बार देख लीजिएगा, कम से कम, और आप इतना अच्छा कमांड रख लेंगे। एक बार में बेटा आपको समझ में आया होगा, दूसरी बार में आपको याद हो जाएगा, और एक बार याद हो गया ना तो जो 8.4 जो खतरनाक वाली एक्सरसाइज करने वाले हैं हम लोग, उस पर बहुत अच्छा कमांड हो जाएगा आपका। ये मेरा प्रॉमिस है आपसे कि बेटा कोई क्वेश्चन मैं स्किप नहीं करूँगा, सारे क्वेश्चंस मैं आपको करवाने वाला हूँ। आप बस मेरे साथ जुड़े रहिए और कॉपी पेन साथ में लेकर बैठा करिए मेरे साथ। सिर्फ ऐसे करो उल्लुओं की तरह देखना नहीं चाहिए, अपने हाथों का भी इस्तेमाल करना चाहिए। भगवान ने 2 हाथ दिए हैं, ठीक है, तो एक हाथ से तुम लिखते हैं तो एक हाथ तो इस्तेमाल कर लो, दूसरे से कुछ भी करते रहो, ऐसे बाल खुजाते रहो, बाल काटते रहो, फोटो खींचते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। इतना आपको समझ में आया, ठीक है। तो बहुत अच्छे से मुझे लगता है, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही होंगी। आप अपना सपोर्ट दीजिए, कमेंट्स में आप मुझे कुछ भी लिखिए, अच्छा बुरा जो भी आपके मन में है बताइए ज़रूर, ताकि हमें थोड़ा पता चल सके कि कैसा हमारा रिस्पॉन्स आ रहा है बच्चों के थ्रू, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। अपने आसपास सफाई रखिए, देश का सम्मान रखिए। और हाँ बेटा, मुझे आपसे एक बात करनी थी, जो हमारा देश की शान है, आन बान शान है तिरंगा, उसका हमारा जो अभी क्या चला था बेटा, मोदी भाई साहब ने चलवाया था 15 अगस्त से हमारा झंडा अभियान, उसमें काफ़ी लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, उससे मुझे बहुत खुशी हुई। लेकिन अब 15 अगस्त जाने के बाद आज बेटा twenty nine thirty of August हो रही है, काफ़ी डेज हो गए हैं, लेकिन फिर भी तिरंगा क्या है कुछ लोगों का बेटा वहीं फहर रहा है। तो मैं आपसे यही निवेदन करता हूँ, उस तिरंगे को सम्मानजनक, सम्मानजनक उसको वहाँ से उतारें और किसी ऐसी जगह रखें जहाँ पर उसका सम्मान हो सके, किसी गलत जगह ना रखें। देश हमारा सम्मान करता है हमारे राष्ट्रीय ध्वज को, इसलिए उसका आप भी सम्मान करें। बेटा पूरे साल नहीं फहराना था, <laughs> सीधी हिंदी में समझो, पूरे साल झंडा नहीं फहराना था, सिर्फ उस दिन फहराना था पंद्रह अगस्त को। लेकिन लोगों का क्या है, अब देशभक्ति जाग उठी है, अब वो कह रहे हैं पंद्रह अगस्त अगली बारी के बाद ही उतरेगा ये। तो बेटा ऐसा नहीं है, कहीं झंडा कहीं गिर रहा है, कहीं फहर रहा है, कहीं झुका हुआ है, कहीं बिल्कुल नीचे गिर गया है, ऐसी सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती बेटा। हम लोग क्या है, जागरूक नागरिक हैं देश के, ठीक है। तो हमें क्या करना है, देश का सम्मान करना है और देश के जो ध्वज है उसका भी सम्मान करना है, ठीक है। हम बेटा बहुत बड़े बड़े कामों से तो अपनी राष्ट्रीयता नहीं प्रूव कर सकते, लेकिन इन छोटी छोटी चीज़ों से हम देश को सम्मान दे सकते हैं, उस पर हमें पीछे नहीं हटना चाहिए। तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। जो मैंने आपसे लास्ट में बात कही ध्वज के बारे में, उस पर आप फिक्र ध्यान दीजिएगा और अपने घर पर अगर, अगर अभी भी आपका तिरंगा फहर रहा है तो उसको सम्मानजनक उतार कर रख दीजिएगा। पंद्रह अगस्त फिर से आएगी ना, तो किस बात का प्रॉब्लम है आपको। चलिए ठीक है, इतना ही मैं आपसे कहना चाहूँगा। बाकी आपको समझदार हैं, डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, आपकी जो इच्छा है वो आप करिए, ठीक है। मैं बस आपको राय दे सकता हूँ अपने बड़े भाई की तरह। आज के लिए इतना ही रखेंगे। कल हम, कल प्रॉमिस है 8.3 एक्सरसाइज को फोड़ देंगे, एग्जाम की खोपड़ी में छेद कर देंगे, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।